नमस्कार साथियों, यूपी पुलिस भर्ती प्रक्रिया में रिटन एग्जाम कंप्लीट हो चुका है और अब हमें इंतजार है कट ऑफ का और रिजल्ट का। तो कट ऑफ और रिजल्ट से पहले और उसके बाद क्या-क्या प्रोसेस होनी है, आइए उसको देखते हैं। देखिए, अब सबसे पहले जो जारी होगी वो आंसर की जारी होगी और अभी आंसर की आने में आप ये मान के चलिए 10 से 12 दिन का समय लगेगा। 10 से 12 डेज आपको जो है आंसर की आने में लगेंगे। उसके बाद जब आंसर की आ जाएगी तो ऑब्जेक्शन यानी आपत्तियां ली जाएंगी आपके अकॉर्डिंग कौन सा क्वेश्चन आपको सही लग रहा था, सही तो मोस्टली है ही सारे, कौन कौन से क्वेश्चन गलत थे, उन गलत क्वेश्चन पर आप आपत्तियां लगाएंगे। आपत्ति लगाने के बाद उस पर एक कमेटी बैठेगी, कमेटी बैठेगी और जो कमेटी ये डिसाइड करेगी कि ये क्वेश्चन वास्तव में गलत है और अगर गलत है तो इस पर इसके नंबर सबको मिलने चाहिए या इस प्रश्न के नंबर जो है टोटल नंबर में से कट जाने चाहिए, ये कमेटी डिसाइड करेगी। और कमेटी जब डिसाइड कर लेगी उसके बाद तीसरे नंबर पर फिर कट ऑफ जारी होगी और कट ऑफ जारी होने के बाद फिर फाइनल रिटन एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा। इतनी प्रोसेस में यानी रिजल्ट आने तक में आपको टू मंथ्स यानी दो महीने का वेट करना पड़ सकता है। दो मंथ में यानी दो महीने में आपको फाइनल रिटन एग्जाम का रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। और जो, जो छात्र रिटन एग्जाम में पास होंगे उनके लिए नेक्स्ट जो प्रोसेस होगी वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिसमें आपने फॉर्म भरा होगा उस समय जो जो आपने इंफॉर्मेशन भरी होगी उसके हिसाब से डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। यदि वो तथ्य गलत पाए गए उसके अकॉर्डिंग या आपने कोई तथ्य छुपाया हो तब जो है आप फिजिकल के लिए अयोग्य घोषित हो जाएंगे। केवल जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में पास होंगे वही फिजिकल के लिए योग्य माने जाएंगे। और फिजिकल की माने तो फिजिकल के लिए अभी आपको पूरा ढाई महीने से तीन महीने का समय आराम से मिल रहा है। ढाई महीने से तीन महीने में आप अपना फिजिकल बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। फिजिकल एक ऐसा टेस्ट होता है जहां पर आप ना तो दो दिन में तैयार कर सकते हैं, ना दस दिन में तैयार कर सकते हैं, ना पंद्रह दिन में तैयार कर सकते। रिटन एग्जाम में आप ये सोच सकते हैं कि सोलह घंटे, सत्रह घंटे, अठारह घंटे पढ़ने, लेकिन फिजिकल के लिए आप एक दिन में दस घंटे दौड़ने के बाद अगले दिन आप फिजिकल तैयार नहीं माना जाएगा आपका। तो दो महीने तीन महीने आपको कम से कम चाहिए ही चाहिए। और physical test में आपको एक बात बहुत विशेष ध्यान रखनी है, खास तौर से पुरुष वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए, यहाँ पर चेस्ट एक सबसे बड़ी समस्या बन जाती है। अंडर चेस्ट होने की वजह से आप फिजिकल में बाहर हो जाएंगे। तो आपको अभी से अपने फिजिकल पर यानी अपने स्वास्थ्य पर बहुत विशेष ध्यान देना है। जो उसका क्राइटेरिया है चेस्ट का, जो उसकी माप मांगी गई है वो माप आपको पूरी करनी है। और अगर हम इसके फिजिकल के बारे में बात करें तो पुरुषों के लिए चार दशमलव आठ किलोमीटर की दौड़ है, वो पच्चीस मिनट में पूरी करनी है, और महिलाओं के लिए दो दशमलव चार किलोमीटर की दौड़ है, वो चौदह मिनट में पूरी करनी है। तो ये सब प्रोसेस जब हो जाएगी, फिजिकल आपका हो जाएगा, और सबसे अंत में फाइनल रिजल्ट आएगा और फाइनल रिजल्ट एक ही बार में आ जाएगा, उसमें कोई वेटिंग लिस्ट नहीं जारी होगी। जितने बच्चे ज्वाइन करेंगे वो ज्वाइन माना जाएगा और जो वैकेंसी खाली रह जाएंगी वो रिक्त ही रह जाएंगी। तो इस तरीके से ये पूरी प्रोसेस है अब यूपी पुलिस भर्ती प्रक्रिया की आने वाले समय की। तो अभी आपके आपके पास पर्याप्त समय है फिजिकल के लिए, अभी से आप जुट जाइए तो आपका फिजिकल पहले नंबर का ए वन क्लास का हो जाएगा। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही।